बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आज का हमारा एक्सपेरिमेंट है polarimeter. Polarimeter का जो हमारे पास टास्क होता है उससे हम किसी भी सोल्यूशन की जो है वो optical rotation फाइंड कर सकते हैं कि वो लाइट के प्लेन को कितनी एबिलिटी रखता है चेंज करने में, या हम specific rotation फाइंड कर सकते हैं। अगर हमारे पास specific rotation हमें पता है, स्टैंडर्डाइज होती है, उससे हम डिफरेंट सोल्यूशन की जो कि हमारे पास कंसनट्रेशन है वो हम फाइंड कर सकते हैं। इसके हमारे पास काफ़ी सारे यूजेस होते हैं, मेडिकल फील्ड में ज़्यादा यूज़ होते हैं इसके। इसमें ये हमारे पास ये जो इसके polarimeter के पार्ट्स है, इसमें सबसे पहले ये हमारे पास लाइट सोर्स है, फिर ये कलेक्टर लेंस है। कलेक्टर लेंस के आगे अंदर कलर फिल्टर लगा हुआ है जो कि क्या करता है, सिर्फ सोडियम लाइट को अंदर पास होने देता है। Then इसमें लगा हुआ है पोलराइजर। पोलराइजर के बाद हाफ वेव प्लेट लगी होती है जिससे हमारे पास व्यू बनते हैं, फुल ब्राइट, सेंटर ब्राइट और सेंटर डार्क और फुल डार्क। इस जगह पर हम ट्यूब रखते हैं। Then यहाँ पर पोलराइजेशन एनालाइजर लगा हुआ है, फिर ऑब्जेक्ट लेंस है। ऑब्जेक्ट लेंस के बाद ये हमारे पास यहाँ पर आई लेंस है। आई लेंस में हमारे पास मैग्नीफाइंग ग्लास है, ये दो, ये मैग्नीफाइंग ग्लास है और ये डायल वर्नियर है और ये हमारे पास जो रोटेटरी हैंड हमारे पास जिसे हमने रोटेट करना है, और ये जो है ये हमारे पास प्रोटेक्टिव प्लेट है। ये तो हमारे पास इसके हो गए सारे पार्ट्स। इसमें हमारे पास जो पहला टास्क है वो है हमारे पास optical rotation of given solution. Given solution में हमारे पास sugar solution है जो कि हमारे पास है टेन परसेंट का। अब इसमें हमारे पास जो पहला ऑप्शन है वो ये है कि हमारे पास जो व्यू आते हैं वो चार आते हैं। एक तो आता है सेंटर ब्राइट, सेंटर ब्राइट के बाद हमारे पास आता है सेंटर डार्क, फिर फुल ब्राइट और फुल ब्राइट और एक सेंटर फुल डार्क भी आता है। हमने जो अपना रेफरेंस व्यू लेना है हमने वो फुल डार्क लेना है। इसमें हमने इनिशियली इसमें कुछ नहीं रखा और हमने इसको इस तरह सेट करना है कि हमारे पास फुल डार्क जो है वो आ जाए। जैसा कि इस पॉइंट पर हमारे पास फुल डार्क आ गया है। फुल डार्क यहाँ पर हमारे पास जो रीडिंग आ रही है उसको हमने कहना है थीटा not. इसमें हमारा जो हमारे पास जो पहला टास्क है वो हमारे पास है optical rotation of given solution find out करने का। उससे पहले हमने इसका लीस्ट काउंट फाइंड करना है। ये जो हमारे पास रोटेट कर रहा है स्केल, ये मेन स्केल है, इसमें हमारे पास स्मॉलेस्ट डिवीजन वन डिग्री की है और जो हमारे पास स्टेटिक स्केल है वो हमारे पास वन ईयर स्केल है जिसमें वो हमारे पास डिवीजन टोटल डिवीजन उसकी ट्वेंटी है। तो हमारे पास लीस्ट काउंट क्या हुआ, one divided by twenty point zero five degree. अब उसमें हमारे पास जो हमने फर्स्ट टास्क के लिए हमने यूज़ करनी है optical rotation of given solution, जो हमारा टास्क है उसके लिए जो हमारे पास कंसंट्रेशन है वो हम ले रहे हैं टेन परसेंट। टेन परसेंट हम कंसंट्रेशन ले रहे हैं। इसमें हमने ट्यूब की लेंथ यूज़ करनी है जो कि हमने लेनी है इस तरह।
ये देखिए, ये हमारे पास है ट्वेंटी, जिसको हमने अगर हम डेसीमीटर में करते हैं तो वो आ जाएगी हमारे पास टू डेसीमीटर। यही हमारे पास ट्यूब की लेंथ क्या है, टू डेसीमीटर। अब हमने सबसे पहले क्या करना है, अपना रेफरेंस व्यू सेट करना है, जो कि हमने लेना है सेंटर डार्क और सेंटर ब्राइट के एग्जैक्ट दरमियान में आएगा, बहुत थोड़ी देर के लिए फुल डार्क। इसको हमने सेट करना है इस तरह। इस जगह पर हमारे पास वो व्यू है जिसमें हम देख सकते हैं कि हमारे पास जो मेन स्केल की वैल्यू है वो भी ज़ीरो है और वन ईयर की भी ही क्या है, ज़ीरो है। तो थीटा नोट जो हमारे पास हो जाएगा वो हो जाएगा ज़ीरो डिग्री। अब हमने क्या करना है, टेन परसेंट का सोल्यूशन रखना है। टेन परसेंट का सोल्यूशन जो ट्यूब में हमने रखना है, उससे पहले हमने ये चेक करना है कि हमारे पास एक डिस्टल वाटर की ट्यूब है। डिस्टल वाटर की ट्यूब रखने से आया हमारे व्यू पर कोई फ़र्क पड़ता है, तो वो हमारे पास हमारे व्यू में कोई फ़र्क नहीं पड़ता, यानी हमारे पास जो डिस्टल वाटर है वो ऑप्टिकली एक्टिव नहीं है। तो then हम टेन परसेंट सोल्यूशन को देखते हैं। अब ये जो ट्यूब हमने रखनी है ये इस तरह रखनी है कि अगर इस ट्यूब में बबल है तो ये इस तरह आए और ये हमने इस एंगल पर इस तरह रखनी है कि ये जो बल्ब सा बना हुआ है ये ऊपर वाली साइड पे हो।
फोकस करो। बना।
ये हमने इस तरह रख दिया, ये यूँ रखते हैं। अब हमने अगेन अपना रेफरेंस व्यू देखना है जो कि चेंज हो चुका होगा, जो कि हमारे पास इसमें हमारे पास एक है कि अगर आपको इमेज ब्लर नज़र आ रहा है तो आपने यहाँ से रोटेट करके, जो कि नॉर्मली सोल्यूशन रखने पर ज़्यादा ब्लर होता है, तो आपने इसको यहाँ से फोकस कर लेना है कि आपको क्लियर नज़र आए। अब हमने दोबारा से रेफरेंस व्यू सेट करना है, वही वाला जो कि चेंज हुआ है हमारा। हाँ जी, इस जगह पर हमारे पास दोबारा हमारा वही फुल डार्क व्यू आ गया है। तो हम हम अपनी रीडिंग देख सकते हैं जो कि हमारे पास मेन स्केल की जो है वो है हमारे पास थर्टीन और दूसरी हमारे पास है सिक्स के राउंड अबाउट है। Thirteen plus six point zero five degree, ये हमारे पास आती है थर्टीन पॉइंट थ्री डिग्री। तो हमारे पास जो optical rotation होगी वो होगी theta one minus theta naught. Theta naught जो कि हमारे पास ज़ीरो है, तो ये भी optical rotation भी हमारे पास इस सोल्यूशन की हो जाएगी D thirteen point three degree. अब अगर हमने उससे specific rotation फाइंड करनी है sugar solution की, तो हमारे पास एक फार्मूला होता है theta over L C. L जो हमारे पास है ट्यूब की लेंथ है, सी हमारे पास कंसंट्रेशन है।
और then हमने इसको हंड्रेड से मल्टीप्लाई करना है क्योंकि हमने कंसंट्रेशन किस में ली है, परसेंटेज में। तो ये हमारे पास आएगी थर्टीन पॉइंट थ्री डिग्री को अगर हम उससे डिवाइड करते हैं तो ये हमारे पास टोटल कैलकुलेटेड वैल्यू में आएगी sixty six point five degree, जो कि एक्चुअल वैल्यू जो है इसकी sixty three point five degree plus minus one point three degree की वेरिएशंस है। जो specific rotation है ये हमारे पास डिपेंड करती है टेम्परेचर पर और वेवलेंथ पर। टेम्परेचर जो है वो हमारे पास इस टाइम ट्वेंटी फाइव डिग्री है। अब इसमें हमारे पास जो सेकंड टास्क है अननोन concentration फाइंड करने का, वो भी एज it's बिल्कुल वैसे ही है जैसे हमने specific rotation फाउंड करने के लिए हमने पहले optical rotation फाइंड आउट की थी। अब चूंकि हमारे पास sugar solution ही है तो sugar solution की हमारे पास जो specific rotation कैलकुलेटेड वैल्यू है वो sixty six point five degree आ चुकी है। तो अब हम क्या करेंगे, जो हमारे पास अननोन concentration की ट्यूब है उसको निकाल के हम उसी पे अपना वही वाला व्यू दोबारा लेंगे। इसमें जो हमारे पास इसमें हम ट्यूब रखेंगे अननोन concentration की। अननोन concentration की ट्यूब रखने से पहले हमने अगेन रेफरेंस व्यू अपना सेट किया ज़ीरो डिग्री, वो ज़ीरो डिग्री ही रहता है। जो हमारे पास एक एक दफ़ा आ जाता है वो वही चेंज नहीं होता। तो हमने जब उसका चेंज करके ट्यूब अननोन concentration की वैल्यू निकाली तो वो हमारे पास आती है ट्वेंटी डिग्री मेन स्केल की और फाइव हमारे पास आती है दूसरी वन ईयर स्केल की। तो ये हमारे पास आती है twenty point two five degree. तो इसकी optical rotation हमारे पास वही आएगी twenty point two five degree. Alpha की वैल्यू जो हमने कैलकुलेट की है sixty six point five degree, वही वाली हमने यूज़ करनी है। तो हम इसमें वैल्यू पुट करेंगे तो कंसंट्रेशन जो आएगी वो हमारे पास आ रही है fifteen point two two percent. इससे हम ये इजहार कर सकते हैं कि हमारे पास जो कंसंट्रेशन है वो राउंड अबाउट फिफ्टीन परसेंट थी, जो कि एक्चुअल हमने डाली थी वो फिफ्टीन परसेंट थी, तो पॉइंट टू टू की वेरिएशंस हमारे पास आई हैं। ये था हमारा आज का experiment polarimeter, जिसमें हमने फाइंड आउट की थी optical rotation given solution की, specific rotation की थी और अननोन concentration की थी।